एक तरफ तो उदाइपुर नगर निगम शहर को स्वच्छ और साफ सुत्रा बनाने के लिए अतिक्रमन के खिलाप ताबर तो कारेवाई कर रही है इसका ताजा उदाहरण सिटी स्टेशन के सामने बनी बसती है जिसे हटाने के लिए निगम को बड़े विरोत का सामना करना पड़ा था लेकिन इसी के विपरिच शहर में कई रसुकदार ऐसे है जिने न तो निगम का खौफ है और ना ही नियमों की पालना करनी है इसी का ताजा उदाहरन उदैपूर के सवीना इलाके में देखने को मिल रहा है जहां एक रसुकदार ने बिना सेट बेक छोड़े ही निर्मान शुरू कर दिया है जिस से पडोसियों की हवा रोशनी बादित हो गई है सवीना खेडा रोड पर अमबोर सरिया गार्डन के पास एक मकान मालिक ने कॉर्नर के पास रोड पर कबजा कर अवेद दिवार बनवा दी है यही नहीं अब मकान मालिक दबंगई दिखाते हुए तीसरी मंजिल पर भी बिना सेट बेक छोड़े दिवार बनाने पर भी आमादा है जानकारी तो यह भी मिली है कि मकान मालिक शिवलाल चोधरी के पास निगम से निर्मान सिकृती भी नहीं है चोधरी दौारा नियमों को ताक पर रख कर हो रहे अवेद निर्मान का पडोसी कैलाश नागदा ने विरोत किया तो भी वे मानने को तयार नहीं शुक्रवार को पडोसी नागदा ने नगर निगम में लिखी शिकायत दर्च करवाई नगर निगम द्वारा फिलाल काम को बंद रखने और इस सम्बंद में दस्तावेजों के साथ पेश होने को कहा लेकिन निगम में पेश होने की बजाए दूसरे दिन शनिवार को भी चौधरी ने तीसरी मंजिल पर दिवार का काम शुरू करवा दिया पडोसी द्वारा टोके जाने पर शिवलाल चौधरी बहस करने लगे चौधरी ने कहा कि जो करना है कर लो ये अवेध दिवार तो बन कर ही रहेगी पीडित नागदा का कहना है कि रोड किनारे धीरे कबजा कर अवेद दिवार के निर्मांट से उनके घर से आने जाने में कई तरह की दिक्कते आने लगी है अब घर के ठीक सामने उपर भी दिवार बनने से दोनों घरों की बालकनी के बीच मास धाई तिन फीट जगर बची है ऐसे में उनके लिए तो हवा रोशनी का भी बड़ा संकट हो गया है चोधरी द्वारा तीन मंजिल तक बिना सेट बैक दिवार बना देने से पड़ोसी एक घर में हवा रोशनी की भी दिक्कत हो गई है आए दिन कभजा करने के कोशिश में दो फीट चार फीट करके और पूरी हवा रोशनी सारा बंद कर दिया है मेरे और आए दिन प्रेशानी करते हैं इसके रिपोर्ट मैंने नगनिगम को कर रखी